तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो आज हम आपको बताएंगे कि Airtel Payments Bank के आप BC Agent कैसे बन सकते हैं और BC Agent बनकर आप कौन-कौन से काम कर सकते हैं। तो भाइयों, यदि आप Airtel मित्रा ऐप के पहले से रिटेलर हैं तो आप आसानी से Airtel Payments Bank के रिटेलर बन सकते हैं। इसके लिए आपको अपने एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो आप अपने एरिया के Airtel स्टोर पर विजिट कर सकते हैं। उनको बताना है कि सर मैं Airtel Payments Bank का BC Agent बनना चाहता हूँ, और वहाँ पर आपका एक पैन कार्ड और आधार कार्ड लगेगा और आपसे वो 200 या 250 रुपीज़ चार्जेस ले सकते हैं। इसमें आपका Airtel Payments Bank का अकाउंट भी ओपन हो जाएगा और साथ में आप Airtel Payments Bank के BC Agent भी बन जाएंगे और आपको लॉगिन पासवर्ड दे दिया जाएगा। तो दोस्तों आगे हम आपको बताएंगे कि जब आपको Airtel Payments Bank का लॉगिन पासवर्ड मिल जाएगा तो इसमें आपको कौन-कौन सी सर्विस देखने को मिलेगी और कंपनी आपको कितना कमीशन देती है। तो जैसे मैं लॉगिन करके आपको बताता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Airtel Payments Bank का डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। सबसे पहला ऑप्शन माइक्रो एटीएम का है। आप किसी भी कस्टमर का एटीएम के ज़रिए आप पैसे निकाल सकते हैं। पहले आपको एटीएम लेना पड़ेगा, कोई कंपलसरी नहीं है, आप बिना एटीएम से भी काम शुरू कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन आपको आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम का है, जिसे एपीएस कहा जाता है। आप फिंगरप्रिंट के माध्यम से किसी के बैंक से पैसा निकाल सकते हैं और उसको कैश दे सकते हैं। आप किसी के अकाउंट में पैसा जमा भी कर सकते हैं थर्ड ऑप्शन के माध्यम से। ओपन बैंक अकाउंट, आप Airtel Payments Bank का बैंक अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। आगे जो ऑप्शन है link D link Aadhaar for DBT, आप आधार कार्ड के साथ अकाउंट लिंक डी लिंक कर सकते हैं, कैश ड्रॉप कर सकते हैं, आप किसी भी कंपनी के रिचार्जेस कर सकते हैं, आप इंश्योरेंस कर सकते हैं, अटल पेंशन योजना, आप किसी की पेंशन निकाल सकते हैं और उसको आप कैश दे सकते हैं। आगे आपको जो ऑप्शन मिलता है, आप किसी को गोल्ड लोन के लिए रेफ़र करते हैं तो आपको सेवन थाउजेंड रुपीज़ कमीशन देती है कंपनी। आगे आप पर्सनल एक्सीडेंट कवर आप दे सकते हैं किसी को, और, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप फास्टैग लगा सकते हैं किसी भी गाड़ी पर, आप न्यू फास्टैग अप्लाई कर सकते हैं। इसके में भी आपको अच्छा खासा कंपनी कमीशन देती है। कैश विड्रॉ कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, आप किसी का क्यूआर कोड लिंक कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन आपको Airtel Payments Bank के BC Agent बनने पर आपको मिलते हैं। तो भाइयों अभी तक आपको इतना तो पता चल गया होगा कि Airtel Payments Bank के आप BC Agent कैसे बन सकते हैं और इसमें आपको कौन-कौन सी सर्विस आप कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो भाइयों अभी हम आपको बताएंगे कि आप इन सर्विस को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो भाइयों सबसे पहली जो सर्विस आती है माइक्रो एटीएम की, तो मेरे पास अभी माइक्रो एटीएम नहीं है। Micro ATM Airtel Payments Bank का 2000 के आसपास था, तो इसलिए मैंने परचेज़ नहीं किया। तो भाइयों यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट करते हैं तो मैं इसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना दूंगा। और अभी हम बात करते हैं second option Aadhaar payment enable पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको चेक मार्क करना है, जो भी BC Agent रहेगा या रिटेलर रहेगा उसको अपना फिंगरप्रिंट लगाना होगा। तो इसके लिए आपके पास एक फिंगरप्रिंट डिवाइस होना ज़रूरी है। यदि आप एक रिटेलर हैं तो आपके पास कोई ना कोई तो फिंगरप्रिंट डिवाइस होगा। मेरे पास मंत्रा डिवाइस है, मोर्फो डिवाइस है, तो मैं मंत्रा डिवाइस को यूज़ में लूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी मैं अपने मोबाइल के साथ मंत्रा डिवाइस को कनेक्ट कर दूंगा। अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपने मंत्रा डिवाइस को मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर जो भी रिटेलर रहेगा या BC Agent कहा जाता है उसे, तो उसको यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट लगाना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप कैप्चर पर क्लिक करेंगे तो आपके जो मंत्रा डिवाइस की लाइट ब्लिंक हो जाएगी, आपका जो बायोमेट्रिक डिवाइस है वो ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा बायोमेट्रिक डिवाइस ऑन हो चुका है और मैंने फिंगरप्रिंट लगाया, तो अभी मेरा फिंगरप्रिंट वेरीफाई होगा। तो कुछ देर के बाद मेरा फिंगरप्रिंट वेरीफाई हो चुका है। आप देख सकते हैं कि मेरा एपीएस के पोर्टल में लॉगिन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप कस्टमर का कैश विड्रॉ कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट आप निकाल सकते हैं, किसी भी बैंक की बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं और बाद में आप जितना भी पैसा निकालोगे आप अपने बैंक अकाउंट में सेंड भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कैश विड्रॉ करेंगे किसी भी कस्टमर का। जो भी आपके पास कस्टमर आया उसका आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। बैंक के साथ रजिस्टर है तो भी है, नहीं तो नहीं रजिस्टर होगा तब भी आप पैसा निकाल सकते हैं। आधार कार्ड बैंक के साथ रजिस्टर होना चाहिए। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आपने कस्टमर से वेरीफाई करना है कि कितना पैसा उसने निकालना है। आप 100 से लेकर टेन थाउजेंड रुपीज़ एक बार निकाल सकते हैं। आगे आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना होगा। जो भी बैंक अकाउंट है वो आपको सेलेक्ट करने के बाद जैसे आप प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने प्रोसीड किया तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आपको फिर से बताया जाएगा कि यही है आपकी डिटेल और जैसे आप प्रोसीड करेंगे फिर से आपको प्रोसीड करना पड़ेगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर फिर से प्रोसीड किया तो अभी आप देख सकते हैं आपको फिर से चेक मार्क पर क्लिक करना है और कस्टमर का अभी आपको फिंगरप्रिंट लगवाना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपके पास कस्टमर पैसा विड्रॉ करने के लिए आया उसका आपको फिंगरप्रिंट लगाना है। आगे आप देख सकते हैं रिटेलर एम पिन, जो भी Airtel Payments Bank का रिटेलर है उसे यहाँ पर अपना एम पिन इंटर करना है। जैसे आप एम पिन इंटर करने के बाद सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कस्टमर के बैंक अकाउंट से पैसा विड्रॉ हो चुका है और आपके Airtel Payments Bank के वॉलेट में आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया कि कस्टमर के अकाउंट में अभी कितना पैसा बचा है। आप कस्टमर को एक प्रिंट निकाल के भी दे सकते हैं, कस्टमर को प्रूफ मिल जाएगा कि उसके अकाउंट में इतना पैसा बचा है और उसने इतना पैसा विड्रॉ किया है। तो भाइयों इसी तरह आप Airtel Payments Bank के BC Agent बन के किसी भी कस्टमर का बैंक अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं।
आप वन थाउजेंड के ऊपर टेन रुपीज़ एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं और कंपनी तो आपको कमीशन मिलेगा ही मिलेगा आपको। तो भाइयों यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे एसएमएस भी आ चुका है कि आपके अकाउंट में टेन थाउजेंड रुपीज़ डिपॉजिट हो चुका है। तो भाइयों इसी तरह आप एपीएस के माध्यम से किसी भी कस्टमर का विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ मेरा बैलेंस है फोर्टीन थाउजेंड सिक्स रुपीज़ हो चुका है। पहले मैंने फोर थाउजेंड रुपीज़ निकाला था तो सिक्स रुपीज़ मुझे कमीशन मिला था। अभी मैंने टेन थाउजेंड रुपीज़ निकाला है तो मुझे एट रुपीज़ या टेन रुपीज़ के आसपास कमीशन मिलेगा, वो बाद में मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह आप पैसा विड्रॉ कर सकते हैं एपीएस के माध्यम से और कस्टमर को आप कैश दे सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आपने देखा कि मेरे अकाउंट में फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ हो चुके हैं। अभी मैं किसी के बैंक अकाउंट में डिपॉजिट भी इस कैश को कर सकता हूँ, नहीं तो मैं अपने बैंक अकाउंट में इसे सेंड भी कर सकता हूँ। अपने अकाउंट में मुझे सेंड करने पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेंगे और यदि मैं फास्टैग अप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ से मेरा पैसा डेबिट हो जाएगा। तो भाइयों यदि आप अपने अकाउंट में पैसे को सेंड करना चाहते हैं तो वो आप सेंड टू बैंक कैसे करेंगे, फिर से आपको आधार पेमेंट इनेबल सिस्टम के सेकंड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको फोर्थ ऑप्शन मिलेगा सेंड टू बैंक का। तो जैसे आप सेंड टू बैंक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि मैंने अपने Airtel Payments Bank के साथ अपना बैंक अकाउंट ऐड नहीं किया, तो मुझे पहले अपना बैंक अकाउंट ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर जो भी मेरा बैंक अकाउंट है जिसमें मैं ये पेमेंट लेना चाहता हूँ वो मुझे यहाँ पर बैंक अकाउंट इंटर कर देना है। तो भाइयों आपको भी कंप्लीट डिटेल देनी होगी अपने बैंक की। आपका बैंक का जो भी अकाउंट नंबर होगा आपको दो बार इंटर करना होगा, फिर आपको अपना नाम, फिर आपको अपने बैंक का आईएफएससी कोड और नीचे आपको अकाउंट टाइप में आपको सिलेक्ट करना होगा कि जो आपका बैंक अकाउंट है आपका खुद का है या किसी अदर पर्सन का है। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट करूँगा मेरा खुद का बैंक अकाउंट है, तो मुझे यहाँ पर सेल्फ सेलेक्ट करना है। सेल्फ सेलेक्ट करने के बाद नीचे मैं चेक मार्क पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर बताया गया कि आपके अकाउंट में पहली बार वन रुपीज़ सेंड किया जाएगा, फिर आप वेरीफाई करेंगे। तो ऐसे मैं ऐड बेनिफिशियरी पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी आपको अपना एम पिन डालना है, सबमिट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे बैंक अकाउंट में वन रुपीज़ चला गया है। तो यदि आपको मनी रिसीव हो चुकी है तो आप make this my primary beneficiary पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट है प्राइमरी कर दिया जाएगा। जब भी आपके एपीएस के माध्यम से आप पेमेंट निकालोगे तो आप इस बैंक अकाउंट के ज़रिए आप पेमेंट अपने अकाउंट में ले सकते हैं। तो भाइयों इसी तरह आप पेमेंट ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर से मैं लॉगिन करके आपको बताता हूँ एपीएस पोर्टल में। तो सेंड टू बैंक पर मैं जैसे क्लिक करूँगा तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। अभी मैं जितना भी पैसा अपने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करना चाहता हूं वो मैं कर सकता हूं। तो यहां पर मैं thirteen thousand five hundred rupees deposit करूंगा। तो जैसे मैं ट्रांसफ़र नाउ पर क्लिक करूंगा तो अभी आप देख सकते हैं कि अपना मुझे यहाँ पर अपना एम पिन इंटर करना है और एम पिन इंटर करने के बाद जैसे मैं सबमिट करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे बैंक अकाउंट में पैसा चला गया है। इसी तरह आप एपीएस के माध्यम से विड्रॉ कर सकते हैं और बाद में अपने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं। तो भाइयों I hope कि आपको कंप्लीट वीडियो समझ आ चुकी होगी और अभी आपको पता चल गया होगा कि Airtel Payments Bank के आप BC Agent कैसे बनेंगे और कैश विड्रॉ आप कैसे करेंगे और कैश विड्रॉ करने के बाद अपने अकाउंट में डिपॉजिट कैसे लेते हैं। आपको कंप्लीट वीडियो समझ आ चुकी होगी। यदि आप Airtel Payments Bank के रिलेटेड कुछ और जानना चाहते हैं, जैसे फास्टैग कैसे अप्लाई करते हैं, किसी कस्टमर के बैंक अकाउंट में कैश कैसे डिपॉजिट करते हैं और भी बहुत सारी सर्विस है Airtel Payments Bank के रिगार्डिंग, तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना। और हाँ, मेरा एक टेलीग्राम पेज है, उसे भी आप फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम पेज का लिंक मिल जाएगा। तो गाइज़ फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।